तो दोस्तों, जब से Pakistan के बड़बोले मंत्री शेख रशीद के तरफ से ये बयान दिया गया है कि Pakistan चाइना से 25 J-10C एयरक्राफ्टों को खरीदेगा, तब से ही एक बड़ा सवाल ये है कि जो Pakistan अपने पेट पालने के लिए दर बदर भटक रहा है और कटोरा लेके लगभग हर एक एजेंसी और हर एक देश के सामने हाथ फैला चुका है, वो असल में इन एयरक्राफ्टों को खरीदने का पैसा कहाँ से लाएगा। और दोस्तों, हाल ही में ही इसका खुलासा हुआ कि असल में चाइना और Pakistan के बीच में J-10C एयरक्राफ्टों को लेकर क्या खिचड़ी पक रहा है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो के सबसे पहले हिस्से में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि J-10C एयरक्राफ्ट को खरीदने के लिए Pakistan असल में कहां से पैसा ला रहा है, जबकि वीडियो के आखिरी हिस्से में भारत के द्वारा निर्माण किया हुआ व्हील्ड आर्मर पर्सनल कैरियर के बारे में बताऊंगा और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि इसे लेके फिलहाल भारत का क्या प्लान है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, Pakistan के अगर इकोनॉमिकल सिचुएशन को देखा जाए तो Pakistan एक बिलियन डॉलर के आईएमएफ के एड के लिए भी दर बदर भटक रहा है, जबकि Pakistan अपने देश को चलाने के लिए सऊदी अरबिया से भी उधार ले रहा है और एक तरीके से Pakistan के कुल उधार को देखा जाए तो वो अब इतना अधिक हो चुका है कि Pakistan को उधार पे चलने वाला देश भी घोषित किया जा सकता है। जबकि दूसरी तरफ बैंक्रप्सी के कगार पे पहुंच चुके ये देश बड़े हथियार खरीदने का दावा कर रहा है, खास करके चाइना के बनाए हुए J-10C एयरक्राफ्टों को। पर सवाल यह है कि Pakistan इन एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए पैसा कहाँ से लाएगा। और दोस्तों, इस सवाल का जवाब देते हुए हाल ही के कुछ रिपोर्टों में खुलासा किया गया है कि संभावित Pakistan चाइना से J-10CE एयरक्राफ्टों को मिलिट्री एड मतलब सैन्य सहायता के बदले खरीदे। दोस्तों, यहाँ पे जो J-10CE का बात कहा जा रहा है यह असल में J-10C एयरक्राफ्टों के export वेरिएंट है और इन एयरक्राफ्टों को चाइना के द्वारा साल 2019 में दुबई एयर शो में पहली बार लाया गया था। बेसिकली इस export वेरिएंट के एयरक्राफ्टों को लेकर चाइना का दावा है कि ये कोई भी देश 40 मिलियन डॉलर के लागत से खरीद सकता है। पर चाइनीज एक्सपर्ट जाओ फ्यूजू के मुताबिक इन एयरक्राफ्टों की कीमत इतना कम होने के बावजूद और चाइना की तरफ से बेहतरीन ऑफर के साथ पेश करने के बावजूद इन एयरक्राफ्टों को लेकर चाइना को export मार्केट में कोई सक्सेस नहीं मिल पा रहा है और ना ही चाइना के ट्रेडिशनल एयरक्राफ्टों के कस्टमरों के द्वारा भी इन एयरक्राफ्टों को खरीदा जा रहा है। और इसके पीछे तथ्य देते हुए उनके तरफ से बताया गया है कि असल में इन एयरक्राफ्टों को इंटरनेशनल मार्केट में भयंकर कंपटीशन का सामना करना पड़ रहा है। इन एयरक्राफ्टों के सामने वेस्टर्न देशों के एक से एक बेहतरीन एयरक्राफ्ट है जो कि इन एयरक्राफ्टों की कीमत में ही अवेलेबल है। पर साल 2020 के शुरुआती हफ्ते में जब Pakistan के तरफ से घोषणा किया गया कि Pakistan के द्वारा चाइना से ये J-10C एयरक्राफ्टों के export वेरिएंट को खरीदा जाएगा, तो आखिरकार चाइना को इन एयरक्राफ्टों को लेकर अपना पहला सक्सेस मिला और बेसिकली Pakistan अब चाइना के बाद या फिर कहे तो चाइना के बाहर पहला ऐसा देश होगा जो J-10 एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करेगा। इवन दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद घोषित करते हुए Pakistan की तरफ से ये भी बताया गया कि Pakistan असल में इन एयरक्राफ्टों को भारत के राफेल को काउंटर करने के लिए खरीद रहा है। पर Pakistan के इकोनॉमिकल कंडीशन को देखते हुए और जिस तरीके से Pakistan के डिफेंस बजट इस कारण घट रहा है, उसे देखते हुए कई सारे मिलिट्री एक्सपर्टों का मानना है कि यह असल में चाइना और Pakistan के बीच के कोई मिलिट्री डील नहीं बल्कि एक सैन्य सहायता के रूप में चाइना की तरफ से Pakistan को प्रोवाइड किया जा सकता है। असल में Pakistan के तरफ से चाइना के ये J-10 एयरक्राफ्टों को खरीदने का इरादा साल 2006 से साल 2008 के दरमियान किया गया था। तब Pakistan चाइना से J10A एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता था, पर एयरक्राफ्टों में टेक्नोलॉजिकल खामी होने की वजह से और ये जो एयरक्राफ्ट है ये काफी निचले दर्जे होने की वजह से Pakistan के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को नहीं खरीदा गया, बल्कि इसके बदले अमेरिका से 18 नया F sixteen C D block fifty fifty two जैसे एयरक्राफ्टों को खरीदने की तरफ आगे बढ़ा गया। इवन एक और ऑप्शन इसके साथ रखा गया कि अगर 18 एयरक्राफ्ट खरीदने में Pakistan को सफलता मिलता है तो Pakistan और 18 एयरक्राफ्ट अमेरिका से खरीदेगा और वो भी अमेरिकी एड के बदले। दोस्तों, उस दरमियान अमेरिका के द्वारा अफगानिस्तान के अंदर भी लड़ाई लड़ा जा रहा था और इस बदले अमेरिका की तरफ से Pakistan को भर भर के मिलिट्री एड दिया जा रहा था और Pakistan इसी एड का इस्तेमाल करते हुए इन अठारह एयरक्राफ्टों को अमेरिका से हासिल करना चाहता था। पर अमेरिकी गवर्नमेंट की तरफ से इस डील को एक तरीके से ब्लॉक कर दिया गया और कांग्रेस की तरफ से इसे लेके अप्रूवल नहीं दिया गया और साथ ही साथ ये भी बताया गया कि अगर Pakistan को एयरक्राफ्ट खरीदना है तो कम से कम 700 मिलियन डॉलर पे करना पड़ेगा, जबकि Pakistan सोच के रखा था कि खाली 270 मिलियन डॉलर पे करके अमेरिकी एड का इस्तेमाल करके ही इन एयरक्राफ्टों को Pakistan हासिल करेगा। दूसरी तरफ अगर Pakistan की तरफ से खरीदे जाने वाले 25 J-10CE एयरक्राफ्टों को ही देखा जाए और इसके अगर हर एक यूनिट का कीमत हम 40 मिलियन डॉलर भी लगाते हैं तब भी Pakistan के लिए कम से कम एक बिलियन डॉलर तो इन एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए ही खर्चा करना पड़ेगा, जबकि ये एक नया टाइप के एयरक्राफ्ट है बोल के Pakistan को इसे लेके इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाना पड़ेगा और साथ ही साथ ट्रेनिंग और हथियारों के ऊपर भी Pakistan को खर्चा करना पड़ेगा। दोस्तों, अगर एक तरफ हम ये भी देख ले कि इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रेनिंग को Pakistan को चाइना के द्वारा फ्रीली प्रोवाइड किया जाता है तब भी एक बिलियन डॉलर Pakistan के लिए काफी बड़ा अमाउंट है। और आपको जान के हैरानी होगा कि Pakistan यही एक बिलियन डॉलर के लिए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड मतलब आईएमएफ के सामने हाथ फैला रहा है और एक बिलियन डॉलर के भीख के लिए कई बार Pakistan आईएमएफ के साथ मीटिंग भी कर चुका है, जो एक तरीके से फेल भी हुआ। दूसरी तरफ अगर पिछले उधारी को ही देखा जाए तो Pakistan का कंडीशन फिलहाल ऐसा है कि Pakistan को हर दो तीन महीने के अंदर एक से दो बिलियन डॉलर का आवश्यकता पड़ेगा ताकि वो उधारी भी चुका सके और साथ ही साथ अपने पेट भी पाल सके। दोस्तों, पाकिस्तानी मिलिट्री एक्सपर्ट और यूट्यूब में बैठे हुए Pakistan के कुछ एनालिस्टों की तरफ से J-10C खरीदने को तो काफी बड़े और बेहतरीन डिसीजन का दर्जा दिया गया, लेकिन उनके तरफ से भी अब तक ये बताना पॉसिबल नहीं हो पाया कि इन एयरक्राफ्ट को खरीदने के लिए Pakistan असल में फंड कहाँ से जुगाड़ करेगा। दोस्तों, एक बार हम ये भी मान लेते हैं कि Pakistan को ये फंड चाइना की तरफ से मिलिट्री एड के तहत दिया जाएगा, लेकिन अगर चाइना के इतिहास को देखा जाए तो चाइना अपने घर का कचरा भी किसी को फोकट में नहीं देता। दोस्तों, एक बार ये भी हो सकता है कि भारत को दोनों तरफ से घेरने के लिए चाइना के द्वारा ये प्रयास चलाया जा रहा हो, लेकिन अगर चाइना के इकोनॉमिकल इंटरेस्ट को देखा जाए तो ये मानना भी एक तरीके से गलत होगा कि चाइना फोकट में Pakistan को ये हथियार देगा। दोस्तों, बेसिकली चाइना इन हथियारों को देने के बदले Pakistan से कोई बड़ा डील करेगा जो बेसिकली Pakistan के सॉवरेंटी के साथ कॉम्प्रोमाइज करना ही होगा। इवन ये भी हो सकता है कि इसके बदले Pakistan के कुछ हिस्से के ऊपर चाइना अपना कब्जा भी कर सकता है या फिर Pakistan के कुछ हिस्से को अपने नाम भी कर सकता है। और दोस्तों, इसके अलावा भी एक बहुत बड़ा बात यह है कि Pakistan के द्वारा जब पहले दावा किया गया था कि जे एफ सेवनटीन मतलब जंग फाइटर एफ सिक्सटीन से बेहतर है, तब भी Pakistan के द्वारा अमेरिका के सामने अठारह एफ सिक्सटीन खरीदने को लेके झोली फैलाया गया था और तब भी ये साबित हुआ था कि जंग फाइटर एफ़ सिक्सटीन से घटिया दर्जे के फाइटर है, जबकि हाल ही में जब Pakistan के द्वारा ये दावा किया गया कि जंग फाइटर के ब्लॉक थ्री वर्जन राफेल को काउंटर कर सकता है तो उसके बाद Pakistan की तरफ़ से J-10C खरीदने के डिसीज़न को आगे बढ़ाते हुए बताया गया कि J-10C rafale को काउंटर करेगा, जो एक तरीके से साबित करता है कि Pakistan के जो जंग फाइटर है, वो धुआँ छोड़ने के अलावा और कुछ काम का नहीं। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं कि डीआरडीओ के द्वारा बनाया हुआ व्हील्ड आर्मर पर्सनल कैरियर को लेके भारत क्या फ्यूचर का प्लान बना रहा है। तो दोस्तों, टाटा मोटर्स और डीआरडीओ के तरफ़ से ज्वाइंटली बनाया गया व्हील्ड आर्मर्ड प्लेटफॉर्म को पहली बार साल 2014 में शोकेस किया गया था, जबकि इसके बाद एक यूनिट को निर्माण करके आर्मी में शामिल किया गया, जो कि इंटरनल टेस्टिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है। और अब बताया जा रहा है कि इन व्हील आर्मर प्लेटफॉर्म के नया कस्टमर्स पैरामिलिट्री फोर्स, खास करके सेंट्रल रिज़र्व पुलिस फोर्स मतलब सीआरपीएफ और आसाम राइफल हो सकता है, जो कि जल्द ही इन व्हीकलों के टेस्ट शुरू कर सकता है। दोस्तों, टाटा मोटर्स की तरफ़ से ऑलरेडी व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म के प्री प्रोडक्शन शुरू किया जा चुका है और कस्टमर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से इन्हें बनाया जा रहा है। बताया जा रहा है कि पैरामिलिट्री फोर्स के लिए भी इसे जल्द ही तैयार करके यूज़र ट्रायल के लिए ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। दोस्तों, बेसिकली जो आर्मी के वर्जन को बनाया गया है उसमें 30 मिलीमीटर के ए टू फोर्टी टू कैनन को टॉरेट में फिट किया गया है, जबकि पैरामिलिट्री के वर्जन में ये 30 मिलीमीटर के कैनन नहीं होगा, बल्कि इसकी जगह में एक 7.62 मिलीमीटर के पीकेटी कोएक्सेल मशीन गन होगा और वो भी व्हीकल के लेफ़्ट साइड में माउंट होगा, जो इनिशियली 2000 राउंड को कैरी कर सकेगा। दोस्तों, wheeled armour platform already cross country test और फायरिंग टेस्ट को संपूर्ण कर चुका है और कंपनी के द्वारा इंटरनली इसका टेस्ट करने के साथ साथ एक यूनिट को आर्मी को प्रोवाइड किया गया था, जिसे आर्मी के द्वारा साल 2018 से ही यूज़र ट्रायल किया जा रहा है। आर्मी ने इसका ट्रायल हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में खास करके सिक्किम और लद्दाख में कर चुका है। व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म असल में एक 25 टन के ऐसा व्हीकल है जिसे 60 हॉर्स पावर के डीजल इंजन के द्वारा पावर सप्लाई किया जाता है और इसके मैक्सिमम स्पीड करीबन 100 किलोमीटर पर आवर है, जबकि ये एम्फीबियस ऑपरेशनों को भी अंजाम दे सकता है, मतलब पानी के ऊपर भी ये तैर सकता है। इसमें दो हाइड्रो जेट माउंट को लगाया गया है, जिसके इस्तेमाल से ये पानी के ऊपर करीबन 10 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है। दोस्तों, व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म के टोटल छह वेरिएंट है, जो कि आर्मी को ऑफ़र किया गया है। इनमें 30 मिलीमीटर के कैनन के अलावा 105 मिलीमीटर के लाइट गन वेरिएंट भी है और संभावित ये दोनों वेरिएंट को आर्मी के तरफ़ से ऑर्डर किया जा सकता है। पर कुछ कारणों की वजह से आर्मी के द्वारा अभी भी इसे लेके कुछ एक्सटेंसिव यूज़र ट्रायल किया जा रहा है और माना जा रहा है कि जल्द ही ये यूज़र ट्रायल के रिज़ल्ट को पब्लिश करते हुए आर्मी के द्वारा भी कोई बड़ा डिसीज़न लिया जा सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।